हलो इवरीवन दिस इपक्तिवारी और यह अपना पूल्टी का टेस्ट है और अगर आपने theoretical कर दिया है तो अच्छी बात है अगर आपने नहीं किया है तो description में link है आप चाहे तो वहां से कर सकते हैं अगर आपने नहीं भी किया है अगर वहां पे भी नहीं करना है तो कोई टिकत नहीं है आप चाहे तो अपना टेस्ट देकर देख सकते हैं कि आपका क्या लेवल है अभी इस में रइट तो चलिए सुरू करते हैं पहला कोश्चन है यहां पर कि राजियों के मुखमन्तरी ये नियूक्ट किया जाते हैं इनको छुना नहीं जाता है Nukre कीया जाता है घिक है मतलब कि जो दल जैसे मालने की राज़े में चुना हुआ बिधान सभा होता है तो बिधान सभा में जिस पार्टी को ज़्यादा सीट मिला होता है उसी पार्टी के एक नेटा चुना जाता है उसी नेटा को राज़ेपल क्या करते है मुख्य मंत्री यानि कि चीप मिनिश्टर न्यूक्ट करते हैं तो राज परधान मंत्री के भी न्यूक्ती होती है और मुख्य मंत्री के भी न्यूक्ती होती है इनका चुनाव नहीं होता है द्यान रखना आपको मुखमंति के न्यूक्ति किसके द्वारा की जाती है तो यह की जाती है राजपाल के द्वारा अपसर नंबर सी साही जवाब होगा इसका नेक्स है कि निमिकित कतनों पर विचार कीजिए इसको देखते हैं थौर्ड नंबर तो पहला है कि कोई ब्यक्ति जаб तक उसमें 30 बर्स की आयूखुर नहों हो राजपाल के रुप में न्यूक्त के पात्र नहीं है ब्लिकुल गलत है राजपाल बनने के लिए कम से 35 साल की उमर होनी चाहिए अगला है दूसरा एकी ब्यक्ति तीन राजियों के राजपाल के रुप में नुक्ट किया सकता है बिल्कुल ये किया सकता है आप्सवन नमर बी सिर्फ सही है ये आप्सवन नमर बी सही जबाब हुआ फोर्थ है निम्रिक्र कत्नों पर बिचार कीजिए कोशन है यहाँ पर कि भाग के राजियों से संब्धित नमर के कत्नों पर बिचार कीजिए तो पहला है कि बिधान मंदल के एक सत्र की अंतिम बैठक तथा अगामी सत्र की पर्थम बैठक में जबाब है निर्वाचन के पहस्चार राजपाल को अनिवारतियों बिधान सब्धा के प्रतिक बर्थम सत्र तथा प्रतिक बर्थम सत्र में फासन देना होता है बिल्कुल जैसे की लूख सब्धा में बैठक होती है साल की पहली बैठक को बजट सत्र बोलते हैं तो उससे मैं राजपाटी पासन देते हैं इस तरस से जब राजपाल के बिधान सब्धा में बैठक होती है तो वहां पर भासन राजपाल को देना होता है और इन दोनों का देखिए, राजप्ती के भासन मंत्रि मंदल त्यार करती है, राजप्ती के भासन देते हैं लोग सभा के डिया अग्र। अगला देखती है, फिफ नंबर, फिफ है भारतिस्तम विधान में जम्बु कस्मीर को विस्षीस राझ का दरजा देने का अभी प्राई है, और इसका मतलब होगा कि जंग्बुब कस्मिर का लग सम्भिधान है हलाकि अब था यह है नहीं अब एक खत्म कर दिया गया है 370 एक आर्टिकल में था जंबु कस्मिर का सम्भिधान में क्या था किसका सम्भिधान 26 नॉवमर 1957 को लागो हुआ था कब हुआ था 26 नॉंबर उनिस सो संतावन को जमुरु गस्मिर्कासा मिधान लाग हुआ था और यहां का जो बिधान साबा था नो छे साल का हुआ करता था हला कि अब ऐसा कुछ है नहीं लेकिन कोश्चन तो हमारे लिए बन गया जो हमें हमेशा देखना होगा अगला है सिक्स नंबर कि भालत के निर्वाश्चन में राजी का मुख मंत्री मर्दान करने के लिए पात्र नहीं होता यदि तो इदि स्रीवाला जबाब होगा यदि वो राजी बिधान मंदल पे उस साधन का सदस्य हो तो अगर उच्छ बाड़ मंदल का बतलब क्या है यहाँ पे उस साधन के बिधान परिसाद कुछ राजयों में क्या है बिदान परिसाद है कुछ BRD मैं है आर यह कि यहां पे महाराष्ट्रा है यहां अंध्रपरदेश है तो इन दोनों में है बिधान परिशत यहां पे यूपी है यहां बिहार है इन दोनों में है यहां अंध्रपरदेश है यहां तेलंगाना है तो तेलंगाना अंध्रपरदेश करणाटक महाराष्ट्र यूपी बिहार ये 6 जगोव पहीं बिधान परिशत है अगर यहाँ एगर किसी इस हाउस में से बिधान परिशत का अगर मुख्य मंत्र है उस राजिका तो भोट नहीं कर सकता इसी को बताया गया है 6 वाले में तो सही जवाब हो जाएगा option number C सात्वा है कि बिधान परिशत के कितने सदसे बिधान सभा द्वारा चुने जाते हैं तो इसका सही जवाब है one third 33% के आसपास option number 20 सही जवाब होगा आठवा है कि बिधान परिशत के स्रेश्यों के नुक्ति होती है तो देखिए डारेक्ट चुनाव तो होता नहीं है इसका डारेक्ट चुनाव भी होता है न कुछ ग्रेजिवेट करते हैं यह बात तो सही कुछ ग्रेजिवेट भी करते हैं ठीक है कुछ ग्रेजिवेट करते हैं कुछ लोग का चुनाव यह भी सही है और परत्यक्स भी होत इसका लेकिन राज सभाब में किसी का चुनाव पर्टेक्शन नहीं होता है अगला है निमिकित में से किसी राज के राजपाल को दी गई वीवेका दिन सक्तियां है अब देखते हैं पहला है कि भारत के राजपती को राजपती सासन अजिरोपित करने के लिए रिपोर्ट भेजना बिलकुल ये काम है इनका दुसरा है मंत्रियों के निउक्ति करना तो मंत्रियों के निउक्ति करना ये काम इनके में तो आता नहीं है ये गलत है, नुक्ति नहीं कर सकते प्रधामंदी के सलापे करना होता है दुसरा है कि राज पिधार मंदल दोरा पारिज कतिपई बिध्यको को भारत के राज़ पतिकले बिचार कर या रक्षित करना ये इस सकती में आता है ये जो सकती होती है उसको लेकर इसका सही जवाब होगा बिधान सभागे प्रती, समोई के रूप से बिधान सभागे प्रती और व्यक्तिकत रूप से राज़पाल के प्रती अगला है कि निमिकित राजियों में से किस राज्य में बिधान परिशद नहीं है तो अभी हमने जाना था कि यूपी, बिहार, महराष्ट, राइट, करनाटक, तेलंगाना और अंदरपर्देस में है लगी बच्छी मंगाल में नहीं है तो अप्सन नमर डीज का सही जवाब हो जाएगा अगला है कि भारत में दिल सिनात्मक ब्यवस्था वाले कुल कितने राज्य हैं तो इस समय च्छे हैं, अप्सन नमर सी, इसका सही जवाब हो जाएगा बारहवे का, तेरहवा देखते हैं कि समान्यत राज्यों के मुख मंत्री बिधान साभा में बहुमत डल के नेता होते हैं अप्सन नमर सी, सही जवाब है चो अधावा है कि मुख मंत्री के निक्ति समय च्छे के तहत किया जाती है यह काफिट पॉट्टिन कोचन ने और यह आर्टिकल 163 के द्वारा किया जाता है अप्सन नमर सी, सही जवाब होगा इसका अगला है कि निकित कत्रों में से कौन सा कत्रों सही है अना पर लाइन है कि भार्ट के सम्विधान कर्मशेद 200 के उबंध में किया धीन किन राज्यों का राजपाल तो किसी राज्यों के राजपल गया कर सकता है पहला है कि राज्य बिधान मंदल द्वारा पारित दिध्यद पर अनुमती रोक सकता है तिसरा है कि उर्याइज बिध्याइन मंदल दोड़ा पारित बिध्यक राश पती के बिचार के लिए रक्षित कर सकता है। तुन यह भी कर सकता है। तो ये तीनों कर सकता है फॉर्ट सेकेंट हो टीनों ही सही है और अगला है नमने कित कत्रों पर विचार कीजिए पहला है कि भालत किसी राज्य की बिधान परिसर आकार के उस राज्य की बिधान सवा के आदे से अधिक बड़ी हो सकती है और ये बिलकुल भी नहीं हो सकती दूसरा है किसी राज्य का राज्य पाल उस राज्य की बिधान परिसर के सभापती को नाम निर्देशित करता है नहीं ये भी नहीं करते है राज्य पाल उसमें से खुद एक को चुना जाता है ये दोनों ही गलत है यानि कि अपसर नमर दी साही जबाब होगा कोई में से कोई नहीं सत्रहवा है निम्रिकित में से किसको महाभ्योग के बीना हाटाए जा सकता है तो वह है किसी राज्य के राज्य पाल को इनके ओपर कोई महाभ्योग नहीं चलता है राज्य पाल होते है और वाश्टविक परधान कौन होते है तो मुख्यमंत्री होते है अगला है राज्य पत्री किसकी सलाव पर किसी राज्य के राज्य पाल के निक्ति करता है तो यह करते है परधान मंत्री के सलाव पर अफसल नमर सी सही जवाब है इसका अगला देखते है किदास सरकार का समिधालिक परमुफ होता है और यह राज़पाल होते हैं अप्शन नमर D अगला है समानी रूप से राज़पाल का कारेकाल होता है और यह पांच साल का होता है समानी रूप से अप्शन नमर C अगला है राज्य के सासन का वास्तविक अर्द्यक्स कौन होता है तो वास्तविक जो होते हैं वो मुख मंत्री होते हैं सीम होते है चीप मिनिस्टर अगला है कि राज्य मंत्री परिशद का निर्माता यानि कि सनहारक तथा प्रान दाता होता है अर्वा होते हैं राश्पती अप्सन नमर डी अगला है राज्य मंत्री परिश्द रूपी जहाज के निद्यसक चकर का चालक होता है और इसके चालक सीम होते हैं अप्सन नमर बी सही जवाब है इसका अगला है राज जिपाल तथा मंत्री परिश्ट के बीच कड़ी होता है अरवा होता है चीफ मिनिश्टर अपसाल नमर 10 सही जवाब है इसका अगला है किसी राज में मंत्री परिश्ट की बैठक किया देखस्ता कौन करता है और वाग करता है Chief Minister और अप्सान नमर सी सही जवाव है इसका 27 का 27 है सरव पर्थम किस राज की बिधान सभा का भिगटन उसकी पर्थम बैठक होने से पहले ही कर दिया गया तो ये कर दिया गया था केरल का उप्सन नमर सी सही जवाव है सबसे पहले केरल में हुआ था अगला है राजी की कारेपाली का सक्ति किसमें नहीत होती है तो कारेपाली का सक्ति राजेपाल में होती है लेकि इसका प्रयूग चीफ मिनिस्टर करते हैं अगला है कि राज सरकार का कार्य कारी और द्यक्ष कौन होता है तो वह राजय पाल होती है option नमर 20 सही जवाब है नेक्स्ट है भारती राजियों में राजपाल के नियुक्ति कौन करता है तो राश्पती करते हैं उप्सन नमर डी लेकिस सपत कौन दिलाते हैं संबंदित राज़ के हाई कोट के जज्ज त्यानक ने अगला है कि राजपाल अपना त्यागपत किसे प्रेसीद करते हैं यान किसको देते हैं तो राश्पती को देते हैं उप्सन नमर डी नेक्स्ट है निम्न में से किसको हाटाने का प्रधान सम्मिधान में नहीं है तो राजपाल को यान कि गुवर्णर को अप्सन नमर सी सही जवाब है नेक्स्ट है कि किसी भी राज़ में मुख मंत्री पद पर सरबधिक दिनों तक असियन रहने वाला ब्यक्ति है और इसका सही जवाब है किसी भी राज़ में हाला कि इस समय तो सिक्किम के हैं लगिन अगर हम इस कोश्चन के ऑप्सन के हिसाब से बात करें तो इसमें ज्योती बसु है यह वेश्ट पेंगोल में थे और यह काफी लंबे समय तक चीपनिश्टर रहे थे हला कि अब इस समय नहीं है यह दूसरे नंबर पर हैं सबसे लंबे समय तक रहने पर नंबर वन के रहने के मामले में उस सिक्किम के सिप्किपनिश्टर जो है आचुके हैं वहाँ पर अगला है बिहार के पर्थम मुख मंत्री थे और वह थे डक्टर स्री किष्ण सिंग अपसान नमरे सही जवाब है इसका अगला है भागते कि सिराज में मुख मंत्री पत पर निक्ट होने वाली पर्थम दलित महिला है और वह है मायावती अपसान नमर 20 सही जवाब है यूपी में बहुजन समाच पार्थी इनका पार्थी का नाम है अगला है कि बिदान सबा अध्यक्ष या उपाद्यक्ष को हटाने से सब्बंदी प्रस्ताव पेस करके करने के लिए कितने दिन पूर भी इसकी सुचना अध दोदा दिन पहले अपसान नमबर ए यान दो हपते पहले अगला है राज मंत्री परिश्चत समोहिक रूप से किसके प्रती उतरदाई होती है तो बिदान सबा के प्रती यानि कि लिए सिवर से मिली लूर हाउस नेक्स है थर्टी एट में कि राज बिदान मंदल का कोई सद से अपने सदन की आग्या के बीना सदन के सत्र से लगतार कितने दीन तक अनुपस्तित रहता है तो सतन उसे निशकासित करके अस्थान को दिखोसिट कर सकता है तो इसके लिए अगर zwei महीं यह तक है किनकी आपस नमर नहीं होना चाहिए तो मिनिमम मेंच क्या है 25 साल परधार मंत्री बनने के लिए मुख्य मंत्री बनने के लिए लोग साबा का सरह से बनने के लिए विधान साबा का सरह से बनने के लिए मिनिमम मेंच क्या है 25 साल मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है अगला है राष्टे विकास पै प्रति उतरदाई होता है तो यह उतरदाई होता है विधान सभा के प्रति अप्षान नमर भी अगल भ्यक्तिकत रूप से पूछ देगा तो आपको राजपल जहां लखना है अगला है कि राजी का मुख्ध मंतरी और फिर अप्षान है हमारे सामने इसे हम देखते बोले कौन है कि राजी का मुख्ध मंतरी राजी बिधान सभा दोरा चुना जाता है नहीं बिधान सभा नहीं चुनता है उसकी पार्टी चुनती है और राजपल न्यूट करते हैं अगला है मंतरी प्रशत के सरस्यों दोरा न्यूट किया जाता है नहीं यह भी नहीं होता मंतरी मंत्री पार्ट्रके स्लाष्यों दूबंत्रिक नेता हो नेता ये उसी पार्ट के होते हैं यह गलती है यह गलती है दूसरा इंभी साःघ्सा शाहा теперь कि उसी पार्ट्रक के तो लोग मंत्री प्रज़र में आएंगे तो वह लोग तो न्यूट करेंगे न इसलिए इसका अप्सान नमर 20 सही है यहां कि अप्सान नमर यहां पर सी आ जाएगा अगला है कि भाद किस राजी में सर पर थाम कोई महिला मुखवांतरी बनी तो उत्तर पर देश में बनी थी सबसे पहले अप्सान नमर 30 सही जबाव है अगला है जिमनिकित में से कौन किसी राज की पहली महिला राज पाल बनी है तो वह सरोजनी नाइडू यूपी के बनी थी है अगला है किसी भारती राज की परथब महिला मुख्यमंत्री बनी और वह यह अफ़ान न मट्री, स्रोजी नाइडोब, अफ़ान न मट्री होगा एकी कönचन है दोनोne अगला है कि मद्रपरदेश की परथब महिला मुख्यमंतरी थे माप करना यार मत पर्देश के पर्थम मुख्य मंत्री थे वो कौन थे MP के तो थे रभी संकर शुकल अपसा नमर सी सही जबाब है अगला है सुमेलित करना है हमें 47 नमर उत्तर पर्देश की सबसे पहले महिला मुख्य मंत्री कौन थी सुचेता कुपलानी पिहार की राबड़ी देवी नलो जी की वाइब मत्र पर्देश में उमा भारती बनी थी BJP की है ये राबड़ी देवी राज़त पार्टी की है सुचेता कुपलानी है कौन रिस की थी उस समय राजस्थान में बसंद्रा राजे हलागी अभी फिलहाल में नहीं है इस समय सुच घहलोत है तो अप्शन नमबर एस सई जबाब हो जाएगा 27 का अगला है निमनिकित में से कौन से बिस है है जिन पर कम से कब आथे राज़्यों के बिढ़ार मंदलों का अनुसर मर्थन सहीं संबधारी की संसोधन संभव है अब उसमें कोई भी संसोधन करना है तो राज़्यों के निरवाचन में तो टू ठोड में जोर्डिटों चाहिए ही होगा साथिषाद आठे सा जबाएदा राज़ियों की समत्वी चाहिए जहीए कैसे चुननना है अगला है इसमें की संसर्ट की राज्यों का प्रति नहीं तो ये भी अगर चेंज करना है तो इसमें सब किसा मतनी चाहिए आरे से जदा राज्यों की साथ की अनसुची में कोई भी सुची बदलना है तो बिल्कुल इसके लिए भी और किसी राज की बिधान परिशत की सभापती नहीं इसके लिए नहीं चाहिए इसके तो राजी खुच चाहेगा और उसके बाद भी देगा पास कर गए और फिर उसके बाद लोग सबारा सभा में इसके खत्म कर सकती है यानि कि एक दू तीन सही है इनकी अप्सन नमबर एस सही है इसका पोटिन नाइंट है निम्निकिते से किस राज में बिधान परिशतत ते गठन किया गया है तो ये किया गया है करनाटक में अप्सन नमर ची सही जवाब होगा पचासवा है कि भारत में राज बिधान परिशत के सरस्यों का कितना हिस्सा अस्थानिय निकायों दवारा चुना जाता है तो यह चुना जाता है एक टिहाई अपसर नमर बी सही जवाब है अगला है भारत में राज बिधान परिसर्द के सरस्यों का कितना हिस्सा अस्थानिय निकायों के बात होई है इसमें क्या बात होई थी बिधान परिसर्द में और यहां पर अगला है किसी भारती राज के राजपाल से संबंधित्य में कुण सा सत्य नहीं है यह बताना है हमें 50 सेकंड में इसको देखते हैं पहला है कि वह भारत के राजपती के दुबार निक्ट होता है बिल्कुल वह एक से अधिक राज्यों का राजपाल हो सकता है बिल्कुल वह पांच बरस्तक बद पर रहता है हाँ जैनरली पांच बरस्तक बर रहता है चाहे तो बिच में इस्तिपार दे सकता है यह राजपत मेंं द्राज की स्थापीत उसे पर से अटाए जाने का प्रस्ताव स्विकार करती चाहते हैं तो वो पधापति के पुरभी प्धमुक्त की आуса है नहीं यह जह नहीं कर सकता जिसमें नहीं कर सकताम कर सकते तिए स्व के समल अगर आप दिल्ली एमस में आएंगे तो इनके इनके नाम पे गलग से बेडि़ी है राजकुमार यंजी को फिवोई definitely कि अद्द सर्कार को कारूनischer मामले में सलाह देले के लिए अह quotesल के लिए को औरorarे सराकर कारोनि मामले में कोई नेक्राजit चाहिए होता है तो महात्र व्यक्ता देता है अपसांननमर शी और महानियावादी जो है किन सरकार के लिए होता है अगला है होता है या होती है बात एक यह डिपेंड करता है को अगला है 55 में किसी राज की बिधान प्रषट को निम्न के द्वारा समाप्ति या गठिट किया जा सकता है और यह संबन्दित राज की बिधान सभा द्वारा इस संदर में प्रषटाव पारिट करके अगर किन सरकार को भेज दिया जाए तो किन सरकार अगर बोलती है तो एक खतम कर दिया जाएगा तो अगला है 56 में राजपाल को सबच कौन दिलाता है तो राजपाल को सब्पर्ट जो सम्बंदित उतनी आले कमुखने आइलिस दिलाता है अपसानेमरी सीज का सही जबाब होगा 57 है बिधान सभा सत्रवाहन की आउधी में राजपाल दुवारा जारी किया गया द्यादेश की अधिक्तम आउधी सीमा हो सकती है और वह हो सकती है मेक्सिमम 6 मा लेकिन बिधान सभा का सत्रवरंप होने से 6 सफ़ता तक जैसे मानने जिये कि राजपाल ने क्या किया राजपाल कप करेंगे जैसे मानने कि कोई भी अधि वेसा नहीं चलना है बिधान सभा का तो एक अध्यादेश जारी करेंगे वो अब लागू तो रहेगा लेकिन कब तक लागू रहेगा जैसे ही बैठक शुरू हो जाएगा तो छी हपते का टाइम होता है अगर छी हपते के अंदर में विधानी साबा ने पास कर दे तब तो कानून बन जाएगा लेकिन अगुस्ते ने पास नहीं किये गए तो 6 अपते के अंदर में कानून अपने आप खतम हो सकता है लेकिन राज़िपाल इसको जारी करने के बाद अगर चाहे न तुबू आज जारी करते हैं मतब अद्यादेश कली चाहे तो आपस देने उनकी मर्जी ऐसा कर सकते हैं लेकिन ऐसा भी उनको अपसन होता है अगला लेखते हैं 58 58 है राज़िपाल किस के प्रती उतरदाई होता है तो राज़िपाल उतरदाई होता है राज़िपाल के प्रती अपसन नमर 20 सही जबाब है अगला है किसी राज़ के राज़पाल को अनुसुचित जन जात्यों के संदर्म में विशे सक्तिया परदान की गई है किस राज़ के राज़पाल को तो यह है और राचर प्रदेश अफसर नमबर ए अगला है राज़पाल का वेटन्थ किस कोस्ट से आता है तो यह आता है राजे के संचित निदी से अप्सर नमर पी सही जबाब है लेकिन अगर एक देखी ब्यक्ति एक से ज़्यादा राजेों का है तो दोनों राजेों का स्थियर राश्पटी तरह कर देते हैं कि कौन सा राजे कितना देगा अगला है राज बिधान मंदल के प्रदिकरन पर सीमा बंधन के अंतरगर तरिवनें से क्या नहीं आता है पहला है कि राज सुची पर अपात काल के दोरान संसत्कों कानून बनाने का अधिकार है बिलकुल है राज बिस्यो पर राज साभा दवारा अवस्यक पर स्ताव पात करने पर संसत्कों कानून बनाने का अधिकार है बिलकुल है राज बिधान मंदल को भंग करने की बीविका दिन सकती है नहीं बीविका दिन नहीं है मुक्ष मंत्री और मंत्री मंदल इसको लिखिट में बोलते हैं तो कर सकते हैं इसा तो अमरा सही जबावों की Option No. C अगला क्या है कि राष्पत्य के पिचाटर विद्रेकों को अरक्षित करने के राजपाल के दौरा स्विकरति excel है अगला है कि भारति सम्मिधान में किया गया संसोतन जब्बू कस्मीर पर बिस्तारित होता है और इसका सही जबाब है राश्पति के अनुचिये 370 के अंतरगरत आदेश द्वारा अप्सान नमर सी सही जबाब है अगला है राज्यों को परदत सहायता अनुदान पिछे राज्यों के प्रत्या निगरव परदत सित नहीं किन्द प्रायक यह भी गलत है आगे देखते हैं राज्य लेक के घाटे को पूरा करने के लिए प्रवधान किये जाते हैं जिसमें राज्य हितकारी कारे कर सके अपसान नमर सी सही जबाब होगा इसका अगला देखते हैं राज्य विधान साथ से संख्या 60 से 500 के मत हो सकती है प्रतु किस नियम के अफवास निम्नी खिट में से किन में पाए जाते हैं कुछ राज्यों में 60 से भी कम रखा गया यह मैं से कौन- unable से ना छिचीस में 60 से कम है पाट्डू चेरी में है, बहुत कम है, गुवा में भी है, मिजूरब में भी कम है, तीनों ही जगा पे 60 से कम है, कहीं 32 से कहीं 40 है, इस तरह से है, तीनों ही सही, अपसन हैं 20 सही जबाब होगा इसका, अगे देखते हैं, अगला है, उलिशा की पर्था महिला मुख्य मंत्री बनी, और इसका सही जबाब है, नदरनी सत्पत्थी, आपसन बढ़े, सही जबाब है इसका, अगला है, बिधान परिशन ते कितने सरस्य, राज के राजपाद द्वारा मनुन्द किया जाते हैं, और इसका सही जबाब है, और इसका सही जबाब है, और इसका सही जबाब है, अगला है, जदाज जिपाल अधिक से अधिक कितने सरस्यों को विधान परिशन ने मुनुनिस कर सकता है, और इसका सही जबाब है, अधिक से अधिक कितने सरस्यों को विधान परिशन परिशन प होता है अगला है विज्ञान सभा के कुल संक्या का कितना हिस्टा राज के विश्व बिद्यालों के इसनात को द्वारा चुना जाता है डायाग के नाम लेते में भाग देते हैं लोग और इसका सही जवाब है वह एक बटे बारा अप्सन नमर डी सही जवाब है इसका अगला है बिधान प्रेशन टिकुल सरस्य संख्या का कितना भाग माध्यमी की स्कूलों कॉलेजों और विस बिधारे के से को द्वारा निर्वाजित किया जाता है तो इसका भी है एक बटे बारा अप्सन नमर डी सही जवाब है अगला है उत्तर प्रदेश विधान प्रेशन में राजय पाल कितना सरस्य संख्या कितनी है 99 कितनी है 99 तो 99 में एक बटे बारा कितना हो जाएगा आप चोड़ लीजी तो करीब करीब यगा अरव बारा क्यास पस हो जाएगा तो बारा हो जाएगा अप्सन नमर सी सही जवाब हो जाएगा सत्तर वाले का अगे देखते हैं एक हत्तर है कि यदि किसी राजिक बिधान परिशत का सभापती अपने पर्ज से त्याग पत्र देना चाहे तो वो अपना त्याग पत्र किसको देगा वाइसका सही जवाब है राजिपाल को अपसन नमर भी अगला है विधान परिशत के बैठक की अंद्रिम्ति थी तता दुसरी बैठक की प्रथम्ति थी के बीच कितने समय से के अधिक कांतर नहीं होना चाहिए तो दू के बीच में छे मा का अपसन नमर सी है अगला है विधान परिशत की एक बर्स में कम से कम कितनी बैठके होना अनिवारी है तो कम से कम दो बैठक एकसान में होना अनिवारी है तो यह महिने के गैप में एक अगला है किसी राज विधान परिशत के सन नचना आथवा भिग्टन किया जा सकता है संसर द्वारा राजपाल के अर्व संसर पर option number C क्योंकि पहले बिधान सवा पास करती है राजपाल के पास जाता है फिर राजपाल जो है किन सरकार को बेज़ते हैं किन सरकार वहां पास कर देती है अब संसर का मतलब क्या है लोग सवारा सवारा और प्रेसिजेंट इसको बोलते हैं मेंबर अप्रेसिव कांसर में अगला है किसी राजपाल विधान सवा की तत्बंदी पर अप्सान नमर डी सही जबाब होगा उपर वला सवाल लिए बस इसको भुमाया गया यहां पे ठीक है तत्बंदी संकार को पारिट करकर संसर के द्वारा अप्सान नमर डी सही जबाब होगा इसका अगला है 76 में किसी बिधान परिशत के निर्वाचित शेतर का परिशीमन किसके द्वारा किया जाता है तो यह किया जाता है परिशीमन आयोग द्वारा अप्सान नमर डी सही जबाब होगा अगला है कि किसी राजी के बिधान परिशत के कितने सदस्य बिधान सभा द्वारा चुने जाते है बिधान सभाद वारा one third option number 20 साही जबावों का 77 का आगे देखते हैं 78 है किसी राज की बिधान सभाद में अधिक्तम कितने सरस्य हो सकते हैं और इसका साही जबाव है maximum 5.8, 226 तक करें तो हीता गिया गिया है आगे साही बतल जाए अगला है किसी राज बिधान सभाद का सरस्यों की निमतम संख्या कितनी हो सकती है वैसे तो 60 बट आएगी है मीनिमम लेकि ज़्यादा इसे कम भी है कई राजियों में 32 हैं 40 हैं कई जगव आगे देखते हैं 80 नमबर 80 नमर है बातिसा मिधान का यह प्रवधान बातिसा मिधान ने प्रवधान करता है कि किसी विराज बिधान सभा में 60 से कम सरस्यों नहीं हो सकते निमकित में से कौन सराज इसका अपवाद है अपवाद कौन कौन से इसमें से रेखना है हमे तो त्रिपूरा में भी 60 है हमें खाले मनी पर सब में 60 है सिक्की में नहीं है अपसर नमर्ट सी साही जबाब होगा हमारा अगला है निम्रिकित में से कहां बिधान सभास्तित्व में नहीं है बिधान सभा नहीं है पाड़ु चेरी की है दिल्ली की भी है गुगा की भी है लक्षदीप में नहीं है तो दीव जबाब अपना साही हो जा और दिल्ली में दो में है बाटुचरी और दल्ली में दो जगह पे होता है अगला है विधान साभा का सत्रपर्श में शे महिने में या या निका दो बार कम से कम साल में दो बार होना चाहिए अगला है बिधान सभा बैठक की अंतिम तित्थी तथा दुसरी बैठक की प्रत्थम तित्थी के बीच कितने समय से अधिक कांतर नहीं होना चाहिए एक ही बात है अफसर नमर डी सही जबाब होगा इसका अगला है बिधान सभा देख्ष का चुनाव कौन करता है और इसका सही जबाब है बिधान सभा का सलसे करते हैं अफसर नमर सी अगला है और स्थाई बिधान सभा देख्ष जिसको बोलते हैं प्रोटे में स्पीकर की न्युक्ति कौन करता है तो ये करते हैं राजपाल अफसर नमर ये सही जबाब है इसका अगला है विधान सबाइए डेक्ष को उसके पद की सब्द कौन दिलाता है इसका साही जवाब है राजपाल अपसट नम्बर a एक सकट एक सकट ये कैसे हो सकता है राजपाल को सब्द क्षप नहीं होता उनका कुछ नहीं तो लोग सभा के स्पिकर का होता है नहीं बिधान सभा के अडेक्श का होता है दुरूम से किसी का नहीं होता पूरी इंडिया की बात है यहाने उसके संख्य करिव एक 1080 है अफ़िद्सर Papus N infant S आहीजबाव है अगला है बिद्धान सभा ध्यक्ष अपना ट्याक पत तक किसको देता है तो अपना ध्यक्ष देसकते है बिद्धान सभा को पत ध्यक्ष को गुदान सब्सक्राइश को किस परकार पदसे हटाय जाए जासकता है गुदान थे मातना से नहीं में चाहिए सभी जवान पकाशय जाता है कि तो पाहला है पर्सासि के सब्सक्राइब पर पर्षुबंगों कुछ सक्तिते between कि नहीं ये इस परिशत लगों सर सब्सक्राइब कर सकती है यह कर सकती है तो गल्टी तो वाप करना इसका यह कुश्चन में ना पहला सही होका दूसरा सही होका यह भी सब्सक्राइब पर स्ब्सक्राइब कर सकती है कुछ बामनों को लेकर हलकी फुल की है इसको सही मालेंगे दूसरी भी सही है और चौती भी सही है बस तीसरा वाला गलत है क्योंकि विधान परिशर में हारे या जीते उससे कोई फ़रक नहीं परता ऐसा ही केंदर में लोग सभा होता है और एस सर्कार गेड़ जाएगे इसका कुछ नहीं होता है राज्तर बस पुष्छथर में सर्कार हार पी जाती है तो इसको सिफाण नहीं देना पड़ता तो नाय टीटू का सफासर ड़ा अगला है विधान परिशर का सभापति विद्धान परिष्ट का सरस्यों दुवरा अपने बीच से चुना जाता है बिल्कुल उननी में से कोई एक होता है अपसान नमर सी सही जबाब है अगला है किसी सधान विद्धेग को विद्धान परिष्ट अरिख सारी कितने दिनों तक रोख कर रख सकती है तो अरिक अरिक चार माह तक रोख सकती है अपसर नमबर ये इसका सही जबाब है अगला देखते हैं तो 95 नमबर में क्या है निम्निकित में से कौन सा कथन सही नहीं है पहला एक कानून बनाने में मिधान परिशल भाग लेती है बिलकुल लेती है मंत्रियों से प्रस पुषने का दिकार बीढान सभा का समरशयों को नहीं है बाके दोनों सही है आप आउसकर के विडियो को देख सकते हैं अगला है 96 में सुम मेरीट करना है हमें ठीक है पाला है चंडीगर चंडीगर में जो सासक होता है उसको बोलते हैं मुख्यायूक तो बोलते हैं लक्षदीप लक्षदीप में जो होता है उसको बोलते हैं परसासक पाटूचेरी पाटूचेरी में उपराजपाल होते हैं और दिल्ली में भी उपराजपाली होते हैं तो क्या होगा इसका जबाब मनदब पहले का दो दूसरे का तीन होना ज़रूरी है और एक चार चार एक दूने चलेगा यह है अपसा नमर सी साही जबाब होगा इसका अगला है किस राज में बिधान परिश्द के गठन के प्रस्ताव को रट किया गया है जो पिछली सरकार दूरा पाइद किया गया था तो वह तमिल्णादू का अफसान नमर भी अब वह पर बिधान परिस्द नहीं बनाय जाएगा अगला है 98 में कि बिधान परिस्द को समाप्त करने वाला आखरी राजी कौन सा है तो वह पर तमिल्णादू अफसान नमर भी अगला है 1957 ने बिधान परिस्द का सुजन और 1985 ने उत्पादन किया गया और पुला सुजन किया गया यह कहां पर हुआ है बना खतम फिर शुरू कर दिया गया तो यह सब कुछ हुआ था अंधर परिस्द में अपसान नमर है हलाकि आज भी अंधर परिस्द में है वहाँ पर बिधान परिस्द अगला है क्या किसी राजी के बिधान परिस्द के उत्साजन की परकिरिया में परिस्द की कोई भूमिका होती है तो इसका सरी जबाब है, होती है, नहीं होती है, विदानसवा करमतित देने पर नहीं, बेल्कुल नहीं होती है, अप्सन मर्भी सरी जबाब होगा इसका अगला देखते हैं, अगला है, राजपाल का वेतन तथा भत्ता दिया जाता है और यह दिया जाता है, Consolidated Fund of State, राजपाल के संचित निदी से, अप्सन मर्भी सरी जबाब होगा अगला है, राजपाल के दुसरे सतन के स्थापना या उसे रद करने की प्रस्षे संबद्धित कौन सी सही बिधी है, सबसे सही बिधी कौन सही बताना है तो सही जबाब होगा, अप्सन नमर्बी, सब्द्धित राजपाल के बिधान सभादवारा, पूर्ण बहुमर से पाईट परस्ताओ, इसी इसाब से कर सकते हैं ठीक है, अगला है, राजपाल निमिकित में से किन मामलों में बिध्यक को राशपती के बिचारत अरक्षित कर सकता है तो कोई बिध्यक आता है, तो राशपती के लिए उसे क्या कर सकते हैं, अरक्षित कर सकते हैं, ऐसे कौन से भी सही हैं तो पहला देखते हैं पहला है कि जब विद्यक समिधान के उपन्दों के विरूध हो बिल्कुल दूसरा है कि जब विद्यक समिधान के भाग चार के को के विरूध हो नहीं जब विद्यक समिधान के अनुशे 31A के अंतरगवत संपति का अनिवारी अधिक्रहंते सम्बंदी थो बिल्कुल तो पहला और तिसर यहां कि अप्सन नमर सी सही जबावे अगला है कि राज पिधान मंडल के विशेसा अधिकारों के सम्बंद में निम्निकित में से वह कौन सा कथन सही है कौन सा कथन सही है बताना है हमे सो फर्स्ट है यहां पे कि उन्हें राज मंत्री मंडल सत्र के दवरान निरवाहक निरोध मामले के लिए गिरफतार नहीं किया जा सकता यह बिल्कुल गलत है दुसरा है राज पिधान मंडल में उन्हें अभी व्यक्ति के सतंता प्राप्त होती है उपस्तित होने से मना कर सकते हैं बिल्कुल इस समय मना कर सकते हैं तो दूसरा और तिसरा सही है यानकी अप्सन नमबर सी सही जवाब होगा 105 वा देखते हैं 105 नमबर यहां पे है कि भारत के सम्विधान में यह उपण्ध है कि और आगे बताना है कौन-कौन सा सही है तो हम सही देखते हुए चलते हैं इसमें पहला है कि प्रतिक राज की बिधान साहबा 450 से धर्टिक सदसे होगा यहीं पर गलती आ गया कम से कब 500 होन के ज़्यादा से ज़्यादा यह गलती है दूसरा है तो यह पर लाइन है कि कोई ब्यक्ति किसी राज की बिधान साहबा के किसी अस्थान को भरने के लिए चुने जाने के लिए आहित नहीं होगा यदि उसकी आयू 25 बर से कम हो तो ऐसा हो सकता है ऐसा हम कर सकते हैं तो फिर यहाँ पर यह दो वाला सही माना जाएगा गुसरा सब्सक्राइब करता है तो वह करता है भारत का राश्पति आपसर नमर्डी सब्सक्राइब होगा अगला है एक सो साथ लाइन है कि राजपाल के संदर्व में निमनिक्ति कतनों पर विचार कि पहला है कि वह राज के किसी बी कानून के बीरूद किसी भी उपराद के लिए दोसी ठराएगा किसी ब्यक्ति का डंड परिवर्टित कर सकता है बिल्कुल ये वो कर सकते हैं तो पहला तो सही है दुसरा है कि वह अंगल भारति समुदाय से राज बिधान सभाग में दोसरा से मुनिक्ति कर सकता है नहीं एक का करती है उसे पहला ही सही है अपस अंभर 20 सही जवाब होगा अक्ला है भारति सम्विधान के किस अनुसूची में राज्च्यो की नाम और राजिश्य चेत्र का ब्योरा है ओर यह है पहली अनुसूची में सानभर ऑ होगा दूसरे में क्या है दूसरे में उनके पैसे को लेकर वेटन को लेकर है तीसरे में उनके सपत को लेकर है सपत किस तरह से होगा और चोथे में बताये गया है कि राज सभा में सीटों का बटवारा किस तरह से होगा इसके बारे में ठीक है अगला है 109 नमबर कि राज पिधान सभा के किसी सदन की और योगता का प्रस्त उत्पन होने पर विबात के निर्धाइत है तो राजपाल किसे प्रामर्स लेता है किसे प्रामर्स लेता है तो राजपाल को प्रामर्स लेना होता है तो चुनाव आयोग से लेते हैं इस मामने में अप्सन नमर सी सही जवाब होगा 110 वा है कि देश ते किस राज में राजिपाल दो महिलाओं को मनुनित करता है तो ये सक्ति प्राप जम्भू कस्मीर में था हलाकि अब तो एक खतम हो गया अब है नहीं है जब में हुआ है नहीं था यहां पे था आना चाहिए ठीज के लिए तो राजE बालने के लिए क्ला कि 35 साल अपै सब्धान करतार्जाम् बाइन करो कमसे कम कम उमर 35 साल होने चाहिए ठीक है और भोट करने के लिए उमर कम से कम 18 साल होना चाहिए साधी के लिए भी 18 साल लड़कियों कर रुका 21 साल बर में भी लड़कियों का भी जल्दी 21 साल हो जाएगा अगला है एक सबारा में कि राज के बीत मंतरी को बिधान सभा में बज़र प्रस्तूत करने का निर्देश कौन देता है तो इनको निर्देश राज्यपाल देते है उप्सन नमर सी सही जबाब होगा इसके साथ ही अपना ये स्रीज खतम होता है यहाँ पे मिलें के नेक्श वीडियो में बाकी कोश्चन्स के